यूकरेन के कमांडर एंचीफ जनरल वालेरी जालुजनी ने वाशिंग्टन पोस्ट के इंटिव्यू में दावा किया कि यूकरेन जंग जीतने वाले हत्यार नहीं दिये जा रहे हैं जनिरल वालेरी जालुजणी ने अमेरड़ी जालुजणी ने अमेरिका पर निशाना सादते हुए का कि युक्रेन को हर अटे एक लाग तोव के गोले चाहिए लेकिन वो नहीं मिल पा रहें जिसकी वज़ा से यूखरेन के हजार सैनिक हर हफ़ते मारे जा रहे हैं हैरानी की बात यह है कि जनरल वालेरी अमेरिका पर यूक्रेन की हार कट ठीकरा पोड़ना चाह रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ अमेरिका के टॉप जनरल मार्क मिले दावा कर रहे हैं कि यूक्रेन का काउंटर अटैक बेहत खुनी हो चुका है। कि तो फ़र जेलन्स की जीत के दावे कर कैसे रहे हैं। आखिर 16 महीने की भीशन जंग के बाद राश्रपती जेलन्स की और यूक्रेनी सेना के कमांडर जनरल जालू जनी को ये क्यों कहना पड़ रहा है। कि यूक्रेन अमेरिका की वज़े से हार रहा है। क्या वाकई में अमेरिका यूक्रेन को जंग जीतने वाले हथियार नहीं दे रहा है। मस्त पड़ा जनरल खून से लदपत यूक्रेन चार जून से अब तक ऐसी क्या वज़ा रही है कि यूक्रेनी सेना का रूस के खिलाफ काउंटर अटैक लगातार कमजोर पड़ता जा रहा है। आखिर अमेरिका के टॉप जनरल मार्क मिले को ये क्यूं कहना पड़ा कि यूक्रेन के काउंटर अटैक में सिर्फ खून ही खून है जहां यूक्रेनी सेना को भारी नुकसान हो रहा है। अमेरिका का धोखा यूक्रेन की मौत का तमाशा। 45 साल के जैलंस्की जिस वक्त यूक्रेन के जनरल और कमांडरों से युद्ध का अपडेट लेते हैं। जो लगभग 15 लाख करोड की कीमत के हैं। लेकिन उसके बावजूत यूक्रेनी सेना के 49 साल के कमांडर इंचीफ जनरल जालूजनी का साफ कहना है कि यूक्रेन को अभी वो हत्यार नहीं मिले हैं। जिसके दम पर रूस को हराया या खदेड़ा जा सकी है। जालूजनी का दावा है कि जंग जीतने वाले सबसे खातक हत्यार अब तक अमेरिका ने नहीं दिये हैं। जालूजनी ने यहां तक दावा किया है कि अमेरिका के जनरलों ने वादा किया था कि वो हफ्ते के 7 दन 24 गंटे लगातार यूक्रेन की हर तरह से मदद करेंगे। लेकिन ऐसा बिलकुल भी नहीं है। जालूजनी के मदबिक हर हफ्ते एक लाख तोप के गोलों की जरूरत यूक्रेन की सेना को है। लेकिन एक लाख गोले नहीं मिल रहे हैं जिसकी वज़ह से एक हजार यूक्रेनी सैनिक मारे जा रहे हैं। जालूजनी का यहां तक दाबा है कि यूक्रेन को अभी तक अब 16 लड़ा को विमानों के देने पर फाइनल फैसला नहीं लिया गया है। जिसकी वज़ह से काउंटर अटैक भूस के खिलाफ काफी भीमा चल रहा है। जनरल वालेरी जालूजनी का यहां तक दाबा है कि इसलिए यूक्रेनी सेना को 500 मीटर यानि आधी किलो मीटर की दूरी पर खब्जा घरने में काफी खून बहाना पड़ रहा है। बहा है। Дуже уважно аналізуємо кожен факт і будь-які перспективи по всім напрямкам. Рішенням Ставки Головкому, Залужному та Генералу Найво доручно посилити північний напрямок, щоб гарантувати спокій. शायद Second World War के बाद, ये ऐसा पहला युद्ध है, जहां एक देश यानी रूस 81 देशों से जंग कर रहा है. नैटो के 31 और पश्चिम के 50 देश मिलकर इस स्वक्त योक्रेन को अंदा धुंद हत्यार देने में जुटे हैं. हालात ये हो गए हैं कि इस स्वक्त योक्रेन दुनिया का एकलोता ऐसा देश है, जो 600 तरह के हथियारों के साथ रूस के खिलाप जंग कर रहा है. यहां तक कि दुनिया की सबसे ज़ादा एंटी टैंक मिसाइलें भी इस स्वक्त योक्रेन के पास पहुँच चुकी है. लेकिन हैरानी की बात ये है कि जो योक्रेन दावा कर रहा है कि उसने रूस के 230,000 से ज्यादा सैनिकों को मार डाला है, वो योक्रेन पूर्वी और दक्षनी योक्रेन से अब तक रूस को नहीं ख़देड पाया है. योक्रेन का दावा है कि उसने रूस के लदभग 4,000 टैंक, 7,600 सी जादा बक्तरबन, 3,800 सी जादा तो खाना और 318 लड़ा को दिमान को तबाह कर डाला है इस बीच अमेरिका ने शारों ही शारों में योक्रेनी सेना पर सवाल खड़े कर दिये हैं अमेरिका का साफ कहना है कि योक्रेन के काउंटर अटैक का कमजोर होना पूरी दुनिया को निराश कर रहा है वहीं अमेरिका के टॉप जनरल मार्क मिले ने योक्रेन के काउंटर अटैक को लेकर क्या कहा? जरा ये भी जान लीजे अमेरिका के जनरल मार्क मिले योकरेनी सीना को दी जाने वाले हथियारों पर निगरानी रख रहे हैं मार्क मिले ही उस अमेरिकी टीम का प्रमुक हिस्सा है जो तैय करती है कि योकरेन को कौन से और कितने हथियार देना चाहिए जनरल मार्क मिले ने साफ कहा है कि योक्रेन का counter attack बेहत्थखोनी होने वाला है जो काफी वक्त तक चलेगा मार्क मिले कहना चाहरे है कि योक्रेन को अभी और ज्यादा खून बहाने की जरूरत पड़ेगी क्योंकि पुतिन का रूस योक्रेन के पांच में हिस्से पर कबजा करना चाह रहा है जनरल मार्क मिले ने वो अशिंटन में नैशनल ट्रेस कलब को बताया कि योक्रेन का जवावी हमला लगातार आगे बढ़ रहा था जान बूज कर बहुत कटेन इलाखों में जंग की जा रही है यहां हर दिन 500 मीटर, 1000 मीटर और 2000 मीटर के इलाखे पर कबजे की जंगे हो रही है जो बेहत खुनी हो चुकी मस्त पड़ा जंडल, खुन से लटपत योक्रे कुछ defense exports का यहां तक दाबा है कि योक्रेन जंग को तब तक नहीं रोकना चाता है जब तक योक्रेन को नैटो में शामिल नहीं कर लिया जाता है अगर योक्रेन अभी रूस से शांती समझोता करता या फिर सरेंडर करता है तो फिर नैटो के लिए ये बड़ा मुश्किल होगा कि हारे हुए, पिटे हुए और हाफते हुए योक्रेन को नैटो का मेंबर बनाया जाए यही वज़ा है कि युद्ध बेहत लंबा चलेगा अमेरिका के रक्षा लोयड ओस्टेन ने साफ कहा है कि युद्ध मेराथन की रेज की तरह लंबा चलेगा लुद्ध मेराशन का show you viral and Ukraine's fight is a marathon and not a sprint so we will continue to provide Ukraine with the urgent capabilities that it needs to meet this moment as well as what it needs to keep itself secure for the longterm from Russian aggression and make no mistake देफेंस एक्सपर्ट्स के मताबिक रूसी सेना पर उक्रेन का काउंटर अटेक उसके लिए स्यूसाइड मिशन साबित होगा जोकि पुतिन के रूस ने पिछले पांच महीनों में जबरदस्त तयारी कर ली है इस वक्त हर महीने रूस लंबी दूरी की सत्तर से ज़ादा हाइपरसोनिक मेसाइलें बना रहा है जबकि रूस के पास रिजर्ब में 7000 टैंक मौझूद हैं जो योक्रेन को पूरी तरक को चलने के लिए काफी हैं इसके अलाबा सुकोई और मिक्स सिरीज के 700 से जादा फाइटर जेट और बॉमर योक्रेन के शहरों के चीथड़े उड़ा रहे हैं ऐसे हालात में योक्रेन का काउंटर अटैक वार एक्सपॉर्ट की समझ से बार है जबकि जेलंस्की का मानना है कि अगर अभी रूसी सेना पर काउंटर अटैक नहीं किया तो रूस कुछ हफ्तों में ही राजधानी की उपर भी कपजा कर लेगा जेलंस्की का यही डर और खौफ योक्रेन के काउंटर अटैक की पोल खोल रहा है झाला हम झाला है यह उका वार कि मोट का तामाशा प्रूब्स्ट प्रूब्स्ट अबस्ट तेख नबस्ट ए पिर रहा है आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि अमेरिका, फ्रांस, ब्रितन, चेर्मनी जैसे एक-30 नेटो देशों से ट्रेनिंग लेकर आए, जो योक्रेनी सेनिक इस वक्त रूस के खिलाफ काउंटर अटैक कर रहे हैं, वो बेहग धीनी रफ्तार से आगे बढ़ रहे हैं, ताकि क अमसे कम योक्रेनी सेनिक बारे जाएं, योक्रेन की सेना अभी तक रूस की फर्स डेफेंस लाइन को भी नहीं चूपाई है, जबकि जैलैंसकी अभी भी दावा कर रहे हैं कि योक्रेन का काउंटर अटैक रूस पर भारी पड़ रहा है यह पपज़ाँ पूप सा पफिल्श तके इस दिख भूप इडरो सिला पोर्देटेश यह इंचलेश पित्रे सबख्मूत घरेइच्टा विक्साइश मोलट सीबूइने पोतिन अपने जनरलों के साथ पूरा हिसाब लगा चुके हैं कि योक्रेन को कब तक युद्ध में खीचना है क्योंकि रूस को अच्छी तरह से असास हो चुका है कि अगर इस वक्त जंग रोकी तो योक्रेन को जिन्दा होने का मौका मिल जाएगा और नैटो भी रूस के खिलाफ और ज्यादा बेहतर क्यारी में जोड़ जाएगा इसलिए पुतिन ताबर तोड हमले पूर्वी योक्रेन पर कर रहे हैं अगर चार जून से हिसाब लगाएं जिस दिन से योक्रेन ने रूस के खिलाफ काउंटर अटैक शुरू किया था तो अब तक योक्रेन के 10 से 12 अजार सैनिक मारे जा चुके हैं ये दिशे गित्लर है जैलन्स की भले ही पूर्वी योक्रेन में अपनी जीत के दावे करें लेकिन वखमोट, क्राइमिया, डॉनबास, डॉनेस, खेरसोन, खार्कियो, मिकोलाइब, जापुराजिया और लोहांस, ओबलास्त ये वो इलाके हैं जहां योक्रेन रूस के खिलाब सबसे जादा हमले कर रहा है, लेकिन दिक्कत ये है कि योक्रेनी सेना अभी तक रूस की फॉस्स डिफेंस लाइन को टच तक नहीं कर पाई है इसलिए अब कहा जाने लगा है कि चार हफते से चल रहा योक्रेन का काउंटर अटैक फेल हो चुका है इधर जिस तरह से योक्रेन के जनरल जालुजनी अमेरिका के पोल खोल रहे हैं उससे साब पता चलता है कि योक्रेन अब हार की कगार पर पहुंच चुका है झाल झाल